हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये सिक्सटीन्थ मई से लेकर ट्वेंटी सेकेंड मई तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रिडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली Tarot reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। तो चलिए Aries, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं king of wands reverse and women. और देखिए ये कार्ड्स कहते हैं कि कहीं इस वीक अपने गोल, अपने मकसद को लेकर बहुत एक एंथुजियाज्म, बहुत एक एक्साइटमेंट आप नहीं महसूस कर रहे हैं। इनफैक्ट देखिए यहाँ पे किंग ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड रिवर्स है, तो इन जनरल ही एक एनर्जीज में बैलेंस नहीं दिख रहा है। कुछ लोगों के लिए ये भी हो सकता है कि आप ओवर एंथुजियास्टिक, ओवर एक्साइटेड हो रहे हैं, जो भी आप करना चाहते हैं या फिर जो भी आपका गोल है, जो भी आपका मकसद है, एंड इन द प्रोसेस बहुत एक एरोगेंट वाली एनर्जीज हैं जहाँ पे आपको ऐसे लग रहा है कि भाई जो आप कर रहे हैं वही सही है, आप किसी की बियॉन्ड द पॉइंट सुनना नहीं चाह रहे हैं। किसी को कभी-कभी होता है ना, लिटरली हम कहते हैं कि आप कुछ समझ नहीं रहे हैं, तो कुछ Aries की ऐसी भी एनर्जीज रह सकती हैं। और ऑन the contrary कुछ Aries के लिए अगेन जैसे कि मैंने बताया कि आपका एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट लो रह रहा है। कुछ के लिए हो सकता है कि आप अनकैलकुलेटेड रिस्क ले रहे हैं, आप अगेन मैं कहूँगी कि बिना सोचे समझे चीज़ों को कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि बहुत ही करेजियसली, बहुत ही बोल्डली आप एक्शन इनिशिएटिव्स लेना चाहते हैं, लेकिन आप नहीं ले रहे हैं या फिर नहीं ले पा रहे हैं। और देखिए एक सेल्फ डाउट, एक you know self criticism भी मन ही मन कुछ Aries इस वीक करते हुए दिख रहे हैं। एंड देखिए नीचे वुमेन का कार्ड है और ये कार्ड कहता है डीलिंग्स और रिलेशनशिप्स विद अ वुमेन। <clears throat> तो हो सकता है जनरली किसी वुमेन के साथ आपकी ज़्यादा डीलिंग्स हो रही हैं और कुछ Aries के लिए हो सकता है कि किसी वुमेन के साथ कोई रिलेशनशिप आपको अफेक्ट कर रहा है। और देखिए यहाँ पे अगेन कुछ लोगों के लिए एक पॉजिटिव इम्पैक्ट हो सकता है, कुछ लोगों के लिए नेगेटिव हो सकता है, लेकिन किंग ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड रिवर्स है तो कुछ Aries या फिर काफ़ी सारे Aries के लिए ये भी हो सकता है कि इन्हीं वुमेन के साथ जो भी आपका रिलेशनशिप है या फिर जो भी आपकी डीलिंग्स हैं वो कहीं आपको इफ़ेक्ट कर रहा है और इसी वजह से कहीं आपकी एनर्जीज भी डिसबैलेंस हो रही हैं। और देखिए, मैंने हमेशा कहा है Aries की टैरो गाइडेंस के लिए होता है और यहाँ पे सबके लिए डिफरेंट गाइडेंस होगी इन्हीं चीज़ों को लेकर, क्योंकि सबके लिए थोड़ा थोड़ा सा डिफर है। लेकिन आप जो भी कार्ड्स कह रहे हैं उनमें से आपके लिए क्या गाइडेंस है, कैसे आप चीज़ों को बेटर कर सकते हैं, उस पर ही फोकस करें। यानी कि अगर आपको लगे कि आप ओवर एंथुजियास्टिक हो रहे हैं, जहाँ पर you know again एक एरोगेंसी एनर्जीज़ हैं, तो उसको आप चेक करके ठीक करें। और जैसे कि मैंने बताया, कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप खुद को ही डाउट कर रहे हैं, खुद को ही लेकर काफ़ी क्रिटिकल हो रहे हैं और एक्शन इनिशिएटिव्स लेना चाह रहे हैं लेकिन उस तरीके से नहीं ले पा रहे हैं, तो इस चीज़ को भी अगर आप चेक करके करेक्ट करेंगे तो इस वीक की एनर्जीज़ को आप काफ़ी बेहतर कर पाएंगे। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं seven of wands and kangaroo. और देखिए, कंगारू का कार्ड कहता है unsettled times need to plan ahead. तो देखिए, पर्सनल फ्रंट में भी कहीं <clears throat> कोई चीज़ आपको किसी लेवल पे परेशान कर रही है। कभी-कभी होता है ना, बैक एंड पे कोई चीज़ हमारे माइंड में कंटिन्यूसली चल रही होती है जिसकी वजह से एक सुकून, एक पीस हम नहीं महसूस कर पाते हैं। तो कुछ ऐसी सी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। और देखिए, सेवन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड भी कहीं <clears throat> इन्हीं एनर्जीज़ को और कंफर्म करता है। ये कार्ड कहता है कि जो भी आप चाहते हैं उसी से ही रिलेटेड कुछ इश्यूज़ हैं, कुछ मसले हैं। क्योंकि ये वीकली रीडिंग है तो अगेन मैं कहूँगी बहुत बड़े इश्यूज़, बहुत बड़े मसले नहीं होंगे, लेकिन एक स्मूथ गोइंग आपको मिलती हुई नहीं दिख रही है। लेकिन अच्छी बात यह है कि पर्सनल फ्रंट में आप किसी भी चीज़ से घबरा नहीं रहे हैं, आप बहुत बोल्डली, बहुत करेजियसली हर चीज़ को फेस कर रहे हैं। आप गिव अप नहीं करना चाह रहे हैं या फिर नहीं कर रहे हैं। एक will power, एक डिटर्मिनेशन रहती हुई दिख रही है। और देखिए, जब भी, भी हम ऐसी एनर्जीज़ में होते हैं, यानी कि will power होती है, डिटर्मिनेशन होती है, तो जो भी मसले होते हैं ना हमारी ज़िंदगी के, वो बहुत ही छोटे हो जाते हैं और बियॉन्ड द पॉइंट हमें परेशान नहीं कर पाते हैं और फिर सक्सेस हमारे लिए निश्चित होती है। तो कुछ ऐसा ही पर्सनल फ्रंट में भी रहता हुआ दिख रहा है। और वैसे भी देखिए, सेवन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहीं success with extra effort, success with extra initiative की बात करता है। और यहाँ पे बहुत सारे लोग ऐसी एनर्जीज़ में रहते हुए दिख रहे हैं। जो नहीं हैं उनके लिए मैसेज है कि जो भी आप चाहते हैं डेफिनेटली आप उसको अचीव कर पाएंगे अगर आप गिव अप नहीं करेंगे, अगर आप करेजियसली हर चीज़ को अपफ्रंट होकर डील करेंगे। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए विंग्स का कार्ड है <clears throat> और ये कार्ड कहता है You never needed those wings to fly. तो देखिए, हमने दोनों ही कार्ड्स में देखा कि छोटे-मोटे इश्यूज़ हैं और प्रोफेशनल फ्रंट में तो बहुत ही क्लियरली मैंने आपको कहा कि आप थोड़ा सा हो सकता है सेल्फ डाउट कर रहे हैं, सेल्फ के लिए क्रिटिकल हो रहे हैं। और देखिए, ऐसा अगर Aries आप भी करते हुए पाएँ तो ये कार्ड आपको मैसेज दे रहा है कि बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है कि इन्हीं एनर्जी से आप अपने आप को बाहर निकालें, क्योंकि देखिए जब हम खुद को लेकर एक you know negative self talk करते हैं तभी कहीं अपने गोल, अपने मकसद से भी हम डिविएट होते हैं। या मैं कह सकती हूँ कि नेगेटिव सेल्फ टॉक सबसे बड़ी एक रुकावट है हमारे गोल, हमारे मकसद को पाने के लिए। तो देखिए, इस चीज़ को आप ज़रूर चेक करें, क्योंकि देखिए चिड़िया को अगर हम पिंजरे में रखेंगे तो वो बिल्कुल भी नहीं उड़ पाएगी। चिड़िया के उड़ने के लिए बहुत बहुत अहम है कि उसे हम पिंजरे से बाहर निकालें। ऐसे ही आप अपने सेल्फ को इसी नेगेटिव एनर्जीज़ में से बाहर निकालें, और अगर ऐसा आप कर पाएंगे तो देखिए फिर से मैं कहूँगी जो भी आप चाहते हैं उसको आप डेफिनेटली अचीव कर पाएंगे। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए नाइन्थ हाउस का कार्ड है और इसके हिसाब से येलो कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकता है एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था Aries आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए Taurus आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं ten of cups reverse and well. और देखिए ये दोनों ही कार्ड्स कहीं फैमिली की बात करते हैं, क्योंकि ये कार्ड्स प्रोफेशनल फ्रंट के लिए हैं तो कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि प्रोफेशनल फैमिली की कार्ड्स बात कर रहे हैं, क्योंकि देखिए जो लोग हमारे साथ काम करते हैं, हमारे लिए काम करते हैं या फिर हम किसी के लिए काम करते हैं, तो वो कहीं हमारी प्रोफेशनल फैमिली ही हो जाती है। और कुछ लोगों के लिए पर्सनल फैमिली हो सकती है जिस पे इस वीक आपका फोकस है। और देखिए वेल का कार्ड कहता है फैमिली विशेस कमिंग ट्रू। तो फिर से देखिए जिस ऑर्गेनाइजेशन में आप काम करते हैं, जिस जगह पे आप काम करते हैं, उनकी कोई विश थी, उनका कोई गोल था इस वीक या तो वो पूरा हो रहा है या फिर आपकी पर्सनल फैमिली कोई चीज़ आपके लिए चाह रही थी, कोई प्रोग्रेस, कोई ग्रोथ आपके प्रोफेशनल फ्रंट के लिए चाह रही थी और कहीं उनकी ही कोई विश, कोई डिज़ायर पूरी हुई है। लेकिन देखिए यहाँ पे टेन ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि अच्छी चीज़ें आपके प्रोफेशनल फ्रंट में इस वीक हो रही हैं, एक हैप्पीनेस है, एक जॉय है, एक सेटिस्फेक्शन है, लेकिन साथ ही साथ Taurus एक मिसिंग फीलिंग भी रहती हुई दिख रही है। और देखिए इस मिसिंग फीलिंग के लिए सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं, लेकिन यहाँ पे टेन ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि कोई चीज़ आप कंप्लीट करना चाह रहे हैं, नहीं कंप्लीट कर पा रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि जिस तरीके की एप्रिसिएशन, जिस तरीके का रिकग्निशन आप अपने कोलीग्स, कोवर्कर्स या फिर क्लोज वन से चाह रहे हैं वो आपको नहीं मिल रहा है। और देखिए कुछ लोगों के लिए ये भी हो सकता है कि ओवरऑल कोई विश, कोई चीज़ छोटी मोटी या बड़ी you know पूरी हुई है, लेकिन किसी खास इंसान के साथ एक इश्यूज चल रहे हैं, मसले चल रहे हैं, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है, या फिर उनकी तरफ से इतनी सपोर्टिव, इतनी कोऑपरेटिव एनर्जीज नहीं है, या फिर ओवरऑल ही आपकी ऑर्गेनाइजेशन में, आपके वर्क प्लेस में एक you know again जो भी लोग आपके साथ या फिर आपके लिए काम करते हैं उनके साथ इतनी अच्छी बॉन्डिंग नहीं है, उनके साथ किसी लेवल पे किसी तरीके के इश्यूज चल रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं जजमेंट एंड यंगर वुमेन। और देखिए ये कार्ड्स कहते हैं कि कभी-कभी होता है ना जब हमें कोई बड़ा डिसीजन लेना होता है या फिर you know छोटा-मोटा भी डिसीजन लेना हो, किसी चीज़ को एंड करके हमें आगे बढ़ना हो, तो हम पॉज लेके थोड़ा सा पीछे मुड़ के देखते हैं कि पीछे हमने क्या किया जिससे कि हमें पॉजिटिव रिजल्ट मिला और क्या किया जिससे कि हम परेशान हुए, और उसी के ही बेसिस पे हम आगे बढ़ना चाहते हैं। या मैं कह सकती हूँ कि वही पास्ट एक्सपीरियंसेस हमें हेल्प करते हैं फ्यूचर के लिए डिसीजन और चॉइस लेने के लिए। तो देखिए कुछ ऐसी सी एनर्जीज इस वीक आप लोगों के लिए रहती हुई दिख रही हैं, जहाँ पे फिर से मैं कहूँगी कि हो सकता है कोई डिसीजन, कोई चॉइस लेना चाह रहे हैं, या फिर कोई फेज़, कोई चीज़ किसी भी लेवल पे एंड करके एक नई बिगनिंग, एक फ्रेश स्टार्ट करना चाह रहे हैं। और देखिए जनरल रीडिंग है तो ये एंडिंग बिगनिंग सबके लिए थोड़ी थोड़ी डिफर कर सकती है। कुछ लोगों के लिए कोई रिलेशनशिप हो सकता है, कुछ लोगों के लिए कोई आदत, कोई बिहेवियर हो सकता है, कुछ लोगों के लिए कोई जगह हो सकती है, कुछ लोगों के लिए पुराना काम करने का तरीका हो सकता है, कोई डोमेस्टिक हेल्पर हो सकता है। अगेन देखिए कोई भी चीज़ हो सकती है जिसको एंड करके आप आगे बढ़ना चाह रहे हैं, एक फ्रेश स्टार्ट करना चाह रहे हैं, या फिर एक फ्रेश स्टार्ट, एक फ्रेश बिगनिंग हो रही है। और देखिए ये वीकली रीडिंग है तो हो सकता है कि छोटी मोटी you know ending beginning भी इस वीक काफ़ी सारे लोगों के लिए रहे। एंड यंगर वुमेन का कार्ड कहता है डीलिंग्स और relationship with a younger woman. तो कोई you know आपसे यंगर या फिर इमेच्योर वुमेन है जिनके साथ आपकी डीलिंग्स इस वीक थोड़ी सी ज़्यादा हो रही हैं। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए थ्रोन का कार्ड है और ये कार्ड कहता है your potential is endless. तो देखिए जो भी आप अपने लिए चाहते हैं प्रोफेशनल या पर्सनल फ्रंट में, ये कार्ड आपको गारंटी देता है आप उसको अचीव कर लेंगे, आप उसको you know पा लेंगे अगर आप अपने पोटेंशियल, अपनी कैपेबिलिटीज़, अपनी एबिलिटीज़ पे फेथ रखेंगे, अगर आप you know अपने ऊपर पूरा कॉन्फिडेंस रखेंगे। क्योंकि देखिए नटशल में ये कार्ड कहता है कि आपके अंदर बहुत ज़बरदस्त पोटेंशियल है हर ड्रीम, हर विश को पूरा करने के लिए। सिर्फ और सिर्फ अगेन मैं कहूँगी कि अपने ऊपर कॉन्फिडेंस, अपने ऊपर फेथ रखना है।
एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए सिक्स्थ हाउस का कार्ड है और इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकते हैं एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था Taurus आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए जेमिनीज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं king of pentacles and apple. और देखिए एप्पल का कार्ड कहीं एडम एंड ईव की स्टोरी की बात करता है। ये स्टोरी बाइबल में से है और बाइबल में लिखा हुआ है कि एडम एंड ईव गॉड की फर्स्ट क्रिएशन थे, यानी कि पहले इंसान थे जो गॉड ने बनाए थे और इन्हीं की वजह से सृष्टि आगे चली। और ये एक बहुत ही ब्यूटीफुल गार्डन में रहते हैं जहाँ पे सिर्फ हैप्पीनेस है, जॉय है, ब्यूटी है, कंटेंटमेंट है और हर चीज़ जो भी गार्डन में है उसका एक्सेस उनके पास था, यानी कि हर चीज़ को खा सकते हैं, हर चीज़ को यूज़ कर सकते हैं। सिर्फ एक एप्पल के लिए गॉड ने उन्हें मना किया था और उसी एप्पल के खाने की टेम्पटेशन हमेशा उनको रहती थी। और एक दिन ये टेम्पटेशन इतनी ज़्यादा बढ़ गई कि वो अपने आप को रेजिस्ट नहीं कर पाए, उन्होंने वो एप्पल खा लिया, जिसके बाद से उनकी लाइफ में और सारे ही ह्यूमन काइंड की लाइफ में दुख, तकलीफ़ें, परेशानियां आई। तो देखिए कहने का मतलब ये है कि इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में हो सकता है कि कोई चीज़ आपको बहुत टेम्प्ट कर रही है, बहुत ज़बरदस्त एक अट्रैक्शन आप महसूस कर रहे हैं और यही चीज़ कहीं आगे जाके दुख का कारण आपकी लाइफ में बन सकती है। तो देखिए अगर ऐसा आप भी जेमिनीज इस वीक पाएँ तो थोड़ा सा चेक करके करेक्ट कर लें, सिर्फ अट्रैक्शन की वजह से या फिर सिर्फ और ज़्यादा you know एक ग्रोथ, सक्सेस, प्रोग्रेस अपनी लाइफ में लाने की वजह से आप कोई ऐसी चीज़ ना कर लें जो आगे जाके अगेन मैं कहूँगी आपको परेशान करेगी। और देखिए ओवरऑल के लिए देखें तो यहाँ पे किंग ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है कि मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ें, मनी, पैसे पे या तो आपका ज़्यादा फोकस है या फिर इन्हीं चीज़ों की वजह से एक फ़ायदा, एक गेन आपको हो रहा है। बहुत प्रैक्टिकल, बहुत रियलिस्टिक तरीके से चीज़ों को आप कर रहे हैं। और देखिए कुछ लोगों के लिए लिटरली हो सकता है कि कैसे you know आपके फाइनेंशियल पोजीशन और बेटर हो, उस पे आप फोकस कर रहे हैं और उसी से ही रिलेटेड एक टेम्पटेशन भी आपको रह रही है। तो देखिए यहाँ पे अगेन मैं कहूँगी कि आप ज़रूर you know कोई भी चीज़ करने से पहले थोड़ी सी अपनी चेकिंग कर लें कि वाकई में अगेन ये चीज़ वर्थ it है या फिर नहीं है।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं six of cups and sun. और देखिए सन का कार्ड कहीं हैप्पीनेस एंड वेल बीइंग की बात करता है, तो पीछे देखिए हेल्थ से रिलेटेड अगर कोई भी इश्यूज़ थे, और यहाँ पे भी देखिए सबके लिए थोड़ा थोड़ा डिफ़र करेगा, कुछ के लिए फिजिकल हेल्थ हो सकती है, कुछ लोगों के लिए मेंटल इमोशनल हेल्थ हो सकती है, जिसको लेकर अगर आप हंड्रेड परसेंट नहीं फील कर रहे थे तो उसी से ही रिलेटेड कहीं चीज़ें काफ़ी बेटर होती हुई दिख रही हैं, यानी कि आप हंड्रेड परसेंट महसूस करते हुए दिख रहे हैं। और इसी वजह से या अदरवाइज़ भी कोई ऐसी चीज़ आपके पर्सनल फ्रंट में हो रही है जो एक हैप्पीनेस, जॉय, सक्सेस, कंटेनमेंट लेकर आ रही है। किसी चीज़ को लेकर पीछे अगर आप कंफ्यूज थे, अगेन एक परेशानी थी, तो कहीं उसी से ही रिलेटेड एक क्लैरिटी, एक हैप्पीनेस भी आती हुई दिख रही है। और देखिए सन के ऊपर सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कुछ लोगों के लिए पास्ट का कोई इंसान, पास्ट का कोई रिलेशनशिप, पास्ट का कोई इवेंट हो सकता है जो एक हैप्पीनेस, जो एक जॉय लेकर आ रहा है। और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि जहां एक तरफ एक हैप्पीनेस, जॉय है, वहीं दूसरी तरफ पास्ट की किसी चीज़ पे आप बहुत फोकस कर रहे हैं, जो भी पीछे किसी इंसान के साथ या फिर इन जनरल भी आपने अच्छे पल बिताए, आपकी अच्छी मेमोरीज़ थी, उनको आप बहुत ज़्यादा इस वीक याद कर रहे हैं। और देखिए कहीं रिलेशनशिप्स आपका एक फोकस रह सकते हैं, कहीं अपने लव्ड वंस, क्लोज वंस के साथ आप ज़्यादा टाइम इस वीक स्पेंड करना चाह सकते हैं। एंड गाइडेंस है आप लोगों के लिए कार्ड है एक्सपेक्टेशंस, और ये कार्ड कहता है don't seek anyone's approval. तो देखिए सबसे पहला मैसेज ये कार्ड आपको देता है कि लोगों से आप बियॉन्ड द पॉइंट किसी भी चीज़ के लिए एक उम्मीद, एक एक्सपेक्टेशंस ना रखें, क्योंकि देखिए मैंने हमेशा कहा है दो ही चीज़ें दुख का कारण होती हैं, एक अटैचमेंट, एक एक्सपेक्टेशंस। तो देखिए फिर से अगर आप किसी से भी कोई उम्मीद, कोई एक्सपेक्टेशंस रखते हुए अपने आप को पाएँ तो ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। और दूसरी बात, हो सकता है कि कोई चीज़ आप करना चाह रहे हैं और आपको ऐसे लग रहा है कि भाई आपके लव्ड वंस या फिर प्रोफेशनल फ्रंट में कोई कुलीग इसको अप्रूव करें, और देखिए ऐसा भी अगर आप कर रहे हैं तो इसको भी ज़रूर आप चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि देखिए सबके लिए सही और गलत अलग होता है। अगर आप किसी रूरल एरिया में चले जाएंगे, यानी कि बहुत ही छोटे से गांव में चले जाएंगे, तो वहाँ पे किसी भी लड़की का शॉर्ट ड्रेसेस पहनना या फिर जीन्स पहनना अच्छा नहीं माना जाएगा। और यही आप यूएस, अमेरिका या फिर कनाडा में देखेंगे तो वहाँ पे शॉर्ट ड्रेसेस बहुत ही कॉमन हैं और देखिए उसको गलत भी नहीं मानते हैं। तो फिर से देखिए सही गलत सबके लिए डिफ़र होता है। हो सकता है जिस चीज़ को आप करना चाह रहे हैं वो आपके लिए सही है, लेकिन आपके लव्ड वन उस चीज़ को उस तरीके से नहीं देख पा रहे हैं, उनके लिए वो चीज़ गलत है। और अगर इसी वजह से आप अपनी उस डिज़ायर को आगे नहीं परस्यू करते हैं या फिर आप नहीं उस डायरेक्शन में एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हैं, तो आगे चल के फिर आप परेशान हो सकते हैं, क्योंकि देखिए वो आपकी डिज़ायर है, वो आप करना चाहते हैं।
तो इस चीज़ का भी ख्याल इस वीक आप ज़रूर रखें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए मार्स प्लैनेट का कार्ड है और इसके हिसाब से रेड कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकता है एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था जेमिनीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए कैंसेरियंस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं page of swords and lion. और देखिए लॉयन का कार्ड कहता है टाइम टू एक्ट। तो जो भी स्पेसिफिकली इस वीक आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट में चाह रहे हैं उसी से ही रिलेटेड बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप एक एक्शन लें, एक इनिशिएटिव लें। और देखिए क्योंकि यहाँ पे लॉयन का कार्ड है तो मैसिव एक्शन, मैसिव इनिशिएटिव लेना बहुत इंपॉर्टेंट है। कितनी बारी होता है कि किसी चीज़ को हम डिज़ायर कर रहे होते हैं, कोई हमारा गोल होता है, कोई हमारा विजन होता है और उसी से ही रिलेटेड हम बहुत सोच रहे होते हैं, लेकिन हमारे एक्शन इनिशिएटिव्स मिसिंग होते हैं और इसीलिए उस चीज़ को हम अचीव नहीं कर पाते हैं और फिर परेशान होते हैं। तो फिर से मैं कहूँगी कि इस चीज़ का ख्याल इस वीक आप ज़रूर रखें। और ओवरऑल के लिए यहाँ पे पेज ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि minor irritation, minor frustration in general या फिर किसी खास चीज़ को लेकर रह सकती है। और कुछ लोगों के लिए देखिए इन्हीं एनर्जीज़ के लिए एक रीज़न ये भी हो सकता है कि आप एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले पा रहे हैं और इसीलिए आप परेशान हो रहे हैं। और कहीं आप बहुत ब्लंट, बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड अपने कम्युनिकेशन में रह रहे हैं, या फिर कोई इंसान है आपके वर्क फ्रंट में जो बहुत ब्लंट, बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड हो रहे हैं। और देखिए ओवरऑल ही कहीं एक इमेच्योर सी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। और ऐसा भी अगर कैंसेरियंस आप इस वीक पाएँ तो इसको भी ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। कोई बड़ा काम करना है तो किसी एक्सपीरियंशियल इंसान से डिस्कस करे बगैर आप ना करें। और देखिए हो सकता है कि किसी चीज़ को जानने के लिए एक बहुत क्यूरियोसिटी है, या फिर अपनी किसी स्किल को आप अपडेट करना चाह रहे हैं, अपनी किसी नॉलेज को स्पेसिफिकली अपने प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड आप बढ़ाना चाह रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट से आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं three of pentacles and and. और देखिए एंड का कार्ड वर्क, अचीवमेंट, सक्सेस की बात करता है और इन्हीं चीज़ों पे स्पेसिफिकली पर्सनल फ्रंट में आपका फोकस भी रह रहा है कि कैसे आप you know ज़्यादा काम करें, हार्ड वर्क करें और कैसे आपको सक्सेस मिले, अचीवमेंट मिले, जो भी आप चाह रहे हैं। और देखिए थ्री ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड भी कहीं इन्हीं एनर्जीज़ को और ज़्यादा कंफर्म करता है थ्री ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड भी कहीं अपने मकसद, अपने गोल के लिए एफर्ट करने की बात करता है, मेहनत करने की बात करता है। और अगर आप इस कार्ड को देख पा रहे हैं, इस कार्ड में तीन लोग हैं और कहते भी हैं थ्री is a crowd. तो मैं यहाँ पे ये नहीं कह रही हूँ कि बहुत you know crowd वाली जगह को आप विज़िट कर रहे हैं, कुछ लोगों के लिए ऐसा भी हो सकता है। इसका मतलब ये है कि एक से ज़्यादा लोगों से, इसका मतलब ये है कि हो सकता है इस वीक आप ज़्यादा लोगों से मिल रहे हैं, ज़्यादा लोगों से इंटरेक्ट कर रहे हैं। और देखिए यहाँ पे सबके लिए इन्हीं इंटरेक्शंस, इन्हीं मिलने के लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं। लेकिन ये पेंटिकल्स का कार्ड है तो कहीं मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड, मनी पैसे से रिलेटेड हो सकता है कि आप किसी खास इंसान से मिल रहे हैं या फिर एक डिस्कशन आपके घर में चल रहा है। और देखिए यहाँ पे कुछ लोगों के लिए ये भी हो सकता है कि जो भी आप चाहते हैं उसी से ही रिलेटेड किसी प्रोफेशनल से आप मिल रहे हैं। जैसे कि अगर आप अपना घर रेनोवेट कराना चाहते हैं या फिर बनाना चाहते हैं तो देखिए इन्हीं चीज़ों के लिए प्रोफेशनल आर्किटेक्ट हो गए, इंजीनियर हो गए, उनसे आप मिल रहे हैं। और अगर आप शादी करना चाहते हैं तो शादी जो कराते हैं प्रोफेशनल्स होते हैं उनसे मिल रहे हैं। तो देखिए ये जनरल रीडिंग होती है, सबके लिए यहाँ पे different different you know issues हो सकते हैं या डिफरेंट गोल्स हो सकते हैं जो आप पाना चाह रहे हैं और उसी से ही रिलेटेड अगेन मैं कहूँगी कि आप you know professional से मिल रहे हैं। और देखिए हो सकता है कि किसी को गाइडेंस, काउंसलिंग, एडवाइस या तो आप दे रहे हैं या फिर किसी से गाइडेंस, काउंसलिंग, एडवाइस आप ले रहे हैं। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए एस्केपिस्ट का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कम होम टू योरसेल्फ। तो हो सकता है कैंसेरियंस कि इस वीक कहीं you know कोई इशू, कोई मसला है जिसको आप अपफ्रंट होके डील नहीं कर रहे हैं या नहीं करना चाह रहे हैं। एक एस्केपिज्म वाली एनर्जीज़ हैं जहाँ पे देखिए जब मन ही मन हमें पता होता है कि इस चीज़ को हमने डील किया तो हम हर्ट होंगे, परेशान होंगे, तो हम उस चीज़ को अवॉइड करना शुरू कर देते हैं, हम उस चीज़ को इग्नोर करना शुरू कर देते हैं। और ऐसा करके देखिए एक टेम्प्रेरी हैप्पीनेस, टेम्प्रेरी जॉय हम लेकर आते हैं, लेकिन कहीं बैक एंड पे कोई चीज़ हमें परेशान करती रहती है तो उस टेम्प्रेरी हैप्पीनेस को भी हम पूरी तरीके से नहीं इंजॉय कर पाते हैं। और फिर आगे जाके जो चीज़ को हम अवॉइड कर रहे होते हैं वो इतनी बड़ी हो जाती है कि हम चाह के भी उसको इग्नोर नहीं कर पाते हैं और फिर बहुत परेशान होते हैं। देखिए एक इंग्लिश में कहावत भी है, a stitch in time saves nine. जो भी इशू, जो भी मसला जब छोटा हो उसको हम तभी अपफ्रंट होके डील करते हैं तो उसे बड़ा होने से हम रोक लेते हैं और एक सुकून, एक हैप्पीनेस ट्रू सेंस में हम अपनी लाइफ में लेकर आते हैं। और अगर आपको लगे कैंसेरियंस कि आप भी किसी चीज़ से बच रहे हैं, एक एस्केपिज्म वाली एनर्जीज़ हैं, तो इस चीज़ को भी आप ज़रूर चेक करके इस वीक करेक्ट करें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए द नॉर्थ नोड का कार्ड है।
और देखिए नॉर्थ नोड एस्ट्रोलॉजी में राहु होता है, तो इस वीक आप जो भी कलर पहने, कहीं ब्लैक ब्लू कलर्स को अवॉइड करें, यानी कि इन कलर्स को आप ना पहने। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए इस वीक होगा सैटरडे। तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।